नमस्तार दोस्तों जसी क्रश्ट कैसे हैं आप सब उमिद करती हूँ खुश होंगे सखी होंगे शंपन दोस्तों आज बुद्वार है और अश्टमी है नवरात्रिका सबसे पावर फूल दिन है आज को आज आपको दोस्तों एक ऐसा छोटा सा उपाई बताने के लिए जारी ह करने से आपके घर में हमेशा धन आता रहेगा कभी भी धन की कमी नहीं होगी यदि आपको जानकारी अच्छी लगते तो प्लीज दोस्तों लाइक करें चलो को सब्स्क्राइब करें जो नहीं नहीं वीवर्स आ रहे हैं और प्लीज वीडियो को जितना जल्दा होशा कि शे यह लक्ष्मी प्रदान है मैंने पहले भी एक वीडियो अप्लोड की थी उसमें मैंने बताया था कि यदि आप अपने घर के दर्वाजे पर राइट हैंड साइड पर अधरक लगा देते हैं गमले में और यदि वो ऊंग करके आ जाती है तो आपके घर से कभी धन नहीं जा आप उपाय कर सकते हैं आख अधरत का अपने धर्वाजे पर गमले में लगा दे राइट हैंड साइड पर आपको स्टार के सेट में उसको गमले में लगा देना है उसको पर मेंटी डालनी ठोड़ी डाल दएनी पर दो अगरबती लगा देनी यह काम में आप अस्त्यमी के दिन मतलब रात तक में कभी भी कर लो बहुत ही स्वेस्ट रिजल्ट आएगा इसके सिवाई दोस्तों आज के दिन आप अपने पर्स में सोट का पाउडर या सोट का टुकड़ा रख लेते हैं यदि संध्या समय आप इस उपाई को करते हैं तो आपका पर्स हमिशा पैसों से भरा रहेगा दूसरा आज के दिन दोस्तों यदि सोट को आप लाल कपड़े में बांध करके उस पर स्रिम लिख करके स्रिम आपको लाल रंग से लिखना है चाहिए आप कुमकुम से लिखे या रेड कलर की पैंच से लिखे ठीक है श्रिम लिख करके लाल कपड़े से अपनी तरफ खीचती रहेगी हमेशा इसे रखा रहेने दे जब तक कि दूसरी नवरात्री नहीं आती है नवरात्री नवरात्री आप इसको चेंज करते हैं यदि सोठ रखी जाती है तो लक्षमी को आकर्शित करती ही है जो नेगेटिवीटी है उसको भी दूर कर देती है तो सोठ रहेगा यदी सोठ नहीं सोठ का पावडर हो तो पावडर की भी आप च्छोटी सी पुडिया बना लें और उसे आप लाल कपडे के अंदर रख करके और तीजोरी में रखते हैं मतलब जहां भी आप धन रखते हैं वो हर जगा आप सोट का पाउडर या सोट को रखते हैं सोते समय थोड़ी सी सोट आज की रात यदि आप दरवाजे पर छिड़क देते हैं तो उससे भी दोस्तो माता लक्षमी आपके घर की तरफ आकर्शित हो